Hello Friends, आज हम डबल कलर से बनने वाला इस तरीके का डिज़ाइन बनाएंगे। इसे आप लेडीज़ या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि लेडीज़ कार्डिगन, कोटी, बेबी स्वेटर, ब्लैंकेट या बेबी कैप वगैरह में ये डिज़ाइन को अप्लाई कीजिए, अच्छा लगेगा। और इसे बनाना भी आसान है। इसे बनाने के लिए आपको फंदे फोर के मल्टीपल में प्लस थ्री फंदा एक्स्ट्रा लेनी है और ये फोर सिलाई का पैटर्न है। फोर सिलाई को ही आपको बार बार रिपीट करना है। इस डिज़ाइन का बैक साइड देखिए इस तरह से बन के आएगा। तो चलिए मैं इसे बनाती हूँ। यहाँ पर मैं फोर के मल्टीपल में सिक्सटीन प्लस थ्री फंदा तो नाइनटीन फंदा ली हूँ। ये फर्स्ट सिलाई सीधी साइड है, पहली सिलाई में ही हम सेकेंड कलर का धागा लगा लेंगे। अब बॉर्डर बनाने के बाद फर्स्ट सिलाई में इसी तरीके से सेकेंड कलर का धागा अटैच कर लें। सेकेंड कलर का धागा लगाते हुए स्टार्टिंग का तीन फंदा सीधा बुनेंगे। देखिए वन टू थ्री, एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। इसी तरह से रिपीट करना है। तीन फंदा सीधा बुनेंगे, वन टू थ्री, और एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। फिर से तीन फंदा सीधा, वन टू थ्री, और एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। तीन फंदा सीधा बुन लेंगे, वन टू थ्री, और एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। लास्ट का तीन फंदा सीधा, वन टू थ्री। सेकेंड सिलाई उल्टा साइड है, तो इस सिलाई में देखिए स्टार्टिंग का तीन फंदा सेकेंड कलर के धागा से सीधा बुनेंगे, वन टू थ्री, और एक फंदा को धागा अपने तरफ करके उल्टा उतार लेंगे। उसके बाद धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा बुनेंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा।
थर्ड सिलाई सीधी साइड है, तो जैसे हम फर्स्ट सिलाई बुने उसी तरीके से थर्ड सिलाई बुनेंगे सेकंड कलर के धागा से। ये फर्स्ट कलर का धागा भी हम इस तरह से साथ में ले लेंगे क्योंकि इससे आगे भी बुनना है। सेकेंड कलर के धागा से तीन फंदा सीधा, एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे, तीन फंदा सीधा, एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे, तीन फंदा सीधा। तो इसी तरह से फर्स्ट सिलाई के जैसा ये थर्ड सिलाई में बुनना है। लास्ट में तीन फंदा सीधा। फोर्थ सिलाई उल्टा साइड में देखिए, तीन फंदा सीधा बुनेंगे, वन टू थ्री। धागा अपनी तरफ करके इस फंदा को उल्टा बुन लेंगे। जो फंदा हम स्किप कर रहे थे उसे हम उल्टा बुनेंगे, बाकी फंदा को सीधा बुन लेंगे। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा। फिफ्थ सिलाई सीधी साइड है, तो जैसे हम वन से लेकर के फोर सिलाई सेकेंड कलर के धागा से बुने हैं उसी तरह से कलर को चेंज करते हुए वन से फोर सिलाई रिपीट करना है। तो ये फिफ्थ सिलाई सीधी साइड में देखिए, अब यहाँ पर हम फर्स्ट कलर के धागा से बुनेंगे। देखिए फर्स्ट कलर के धागा से तीन फंदा सीधा बुन लेंगे और एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे, फिर से तीन फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। जैसे हम फर्स्ट सिलाई बुने हैं उसी तरीके से ये फिफ्थ सिलाई में बुनना है, बस यहाँ पर कलर चेंज होगा। तीन फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुने हुए उतारेंगे, तीन फंदा सीधा।
सिक्स सिलाई उल्टा साइड में जैसे हम सेकेंड सिलाई बुने उसी तरीके से बुनना है। तीन फंदा फर्स्ट कलर के धागा से सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा। तो इसी तरह से ये सिक्स लाइन बुन के कंप्लीट करना है। सेवन सिलाई सीधी साइड में देखिए, तीन फंदा फर्स्ट कलर के धागा से सीधा बुन लेंगे। वन टू थ्री और एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। फिर से तीन फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुने हुए उतारेंगे। तो इसी तरह से सेवन सिलाई बुन के कंप्लीट करना है। एट सिलाई उल्टा साइड में देखिए, तीन फंदा सीधा, वन टू थ्री, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा को उल्टा बुन लेंगे। जो फंदा को हम बिना बुने हुए उतारते थे उसे हम उल्टा बुनेंगे, बाकी फंदा को सीधा बुन लेंगे। जैसे हम फोर्थ सिलाई बुने हैं उसी तरह से ये एट सिलाई बुन के कंप्लीट करना है। धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा। नाइन सिलाई सीधी साइड है तो जैसे हम फर्स्ट सिलाई सेकंड कलर के धागा से बुने हैं उसी तरीके से नाइन सिलाई में सेकंड कलर के धागा से बुनना है। तो अगर आप डबल कलर से बना रहे हैं तो इसी तरह से वन से लेकर एट सिलाई आपको बार बार रिपीट करना होगा। Thanks for watching.